जय श्री कृष्णा दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि आने वाली सात तारीख यानी सात मई को अक्षय तृतीया है। तो आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि अक्षय तृतीया को इतना खास क्यों माना जाता है, मतलब अक्षय तृतीया का क्या महत्व है, अक्षय तृतीया पर कौन सी चीज़ का दान करना चाहिए, अक्षय तृतीया पर कौन सी चीज़ खरीदना चाहिए, अक्षय तृतीया पर कौन से देवता की पूजा करना चाहिए और अक्षय तृतीया के दिन किस मुहूर्त में यानी कौन सा शुभ मुहूर्त है, इसके बारे में हम जानेंगे। और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि अगर आपको धन की बहुत कमी हो रही है और आप धन प्राप्त करना चाहते हैं, लक्ष्मी प्राप्ति करना चाहते हैं, तो अक्षय तृतीया पर एक बहुत ही चमत्कारी उपाय जानेंगे, जिसके द्वारा अगर आप उस उपाय को करते हैं तो निश्चित तौर पर आपको लक्ष्मी की प्राप्ति जरूर होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन इसके पहले आपको एक बात बताना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्या अक्षय तृतीया केवल सोना खरीदने का ही दिन है? क्या अक्षय तृतीया पर केवल शादी विवाह करने का दिन है? और कुछ लोग तो यहाँ तक कहते हैं कि अक्षय तृतीया के दिन बिना कुछ मुहूर्त देखे, बिना कुछ समय जाने आप कुछ भी काम को शुरू कर सकते हैं। लेकिन क्या ये सही है? और क्या यही तीन कारण है जिसकी वजह से अक्षय तृतीया का इतना महत्व है? बिल्कुल नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। चलिए हम ये जानते हैं कि अक्षय तृतीया को इतना महत्व क्यों दिया जाता है। तो ऐसा माना जाता है, शास्त्रों में ऐसा माना गया है कि अक्षय तृतीया पृथ्वी पर जितनी भी तिथियां हैं उनमें से सर्वोत्तम तिथि है। दूसरा ये कि भगवान विष्णु के जितने भी अवतार हुए हैं उनमें से परशुराम अवतार, नर और नारायण अवतार और हयग्रीव अवतार, इन ये तीनों ही अवतार अक्षय तृतीया के दिन ही हुए हैं। और इसी वजह से अक्षय तृतीया को परशुराम जयंती भी बोला जाता है, या परशुराम जयंती भी इसी दिन पड़ती है। इसी दिन महाभारत का युद्ध समाप्त हुआ था। इसी दिन द्वापर युग का अंत भी इसी दिन हुआ था। चार युगों जैसे त्रेता, द्वापर, सतयुग और कलयुग, इनमें से त्रेता युग का जो आरंभ है वो इसी दिन से यानी कि अक्षय तृतीया के दिन से ही हुआ है। अभिजीत मुहूर्त जो कि इतना उत्तम मुहूर्त है, तो अक्षय तृतीया को भी अभिजीत मुहूर्त के बराबर ही उत्तम या अच्छा माना जाता है। इसी वजह से इस दिन किसी भी शुभ कार्य को या कोई धार्मिक कार्य की शुरुआत हम कर सकते हैं बिना पंचांग देखे। इसी दिन प्रसिद्ध बद्रीनाथ के कपाट खुलते हैं। इसी दिन बांके बिहारी के मंदिर में बांके बिहारी के चरणों के दर्शन होते हैं, क्योंकि बाकी टाइम तो बांके बिहारी के चरण ढके रहते हैं, लेकिन अक्षय तृतीया के दिन ही उनके चरणों के दर्शन का सौभाग्य प्राप्त होता है। तो इन कारणों से ही अक्षय तृतीया को इतना खास माना जाता है, यही इनका इसका महत्व है।
तो चलिए हम ये जानते हैं कि अक्षय तृतीया को कौन सी चीज़ का दान करना चाहिए। तो अक्षय तृतीया को आप सोने का दान कर सकते हैं, भूमि का दान कर सकते हैं, पंखे का दान कर सकते हैं, जल या जलपात्र का दान कर सकते हैं, चावल का दान कर सकते हैं, तिल का दान कर सकते हैं, वस्त्रों का दान कर सकते हैं, सत्तू का दान कर सकते हैं, छाते का दान कर सकते हैं। और शास्त्रों में यह भी लिखा है कि अगर इस दिन गरीबों को जौ या जौ के आटे का दान किया जाए तो वो स्वर्ण दान के बराबर होता है। मतलब अगर अक्षय तृतीया को कोई इंसान अगर सक्षम नहीं है सोने दान करने का, तो वो जौ का दान भी अगर करे तो वो सोने के दान के बराबर उसको लाभ होता है, सोने के दान के बराबर उसको पुण्य मिलता है। तो ये तो थे कि हम क्या दान कर सकते हैं। तो फिर क्या करना चाहिए इस दिन? अब ये जानते हैं कि हम इस दिन क्या कर सकते हैं। आप इस दिन अपने पितरों की आत्मा की शांति के लिए पूजा अर्चना कर सकते हैं, उनका स्मरण कर सकते हैं। किसी भी महत्वपूर्ण काम की शुरुआत इस दिन से आप कर सकते हैं। मान लीजिए बहुत दिन से आप सोच रहे हैं कि किसी काम को करना है, लेकिन अगर आप अक्षय तृतीया से उस काम की शुरुआत करेंगे, अगर वो काम अच्छा है तो निश्चित तौर पर आपको उसमें सफलता मिलेगी। विद्यार्थी को चाहिए, जो विद्यार्थी है या जो कुछ आने आगे पढ़ने का सोच रहे हैं, कुछ बनने का सोच रहे हैं, तो इस दिन आप अपना गोल सेट कीजिए और गोल सेट करके अपना संकल्प लीजिए कि इस गोल को मैं किसी भी हालत में प्राप्त करूंगा। अगर आप ऐसा इस दिन से करते हैं तो इसमें आपको निश्चित ही सफलता प्राप्त होगी। तो चलिए अब ये जानते हैं कि इस दिन किस चीज़ की या किस वस्तु की या किस धातु की खरीदारी हम कर सकते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि शास्त्रों में ऐसा कोई विधान नहीं है कि आपको अक्षय तृतीया को ये चीज़ खरीदना चाहिए या वो धातु खरीदना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। बल्कि अक्षय तृतीया तो प्राप्त करने की चीज़ है, खरीदने की नहीं, प्राप्त करने की। क्योंकि खरीदी हुई चीज़ का क्षय होना निश्चित है। मतलब जो भी चीज़ आप खरीदेंगे वो एक ना एक दिन खराब होगी, खत्म होगी। लेकिन हम बात कर रहे हैं अक्षय की, जो कभी क्षय नहीं हो, जो, जो कभी समाप्त नहीं हो। अगर आपको प्राप्त ही करना है तो आप ज्ञान प्राप्त करिए, क्योंकि ज्ञान कभी क्षय नहीं होता। अगर आपको प्राप्त ही करना है तो पुण्य प्राप्त करिए, पुण्य का कभी क्षय नहीं होता। अगर आपको प्राप्ति करना है तो कुछ संकल्प, कुछ व्रत, कुछ उपवास, कुछ ऐसी चीज़ जो कि आपका अगला जीवन सुधार सके, ऐसी चीज़ प्राप्त करिए, क्योंकि इसका क्षय नहीं होता। तो इन चीज़ों का आप प्राप्ति कीजिए, ना कि खरीदने पे विश्वास कीजिए। लेकिन हमने आजकल का जो युग है, इसमें हमने हमारे त्यौहार, हमारे जो पर्व है, उनको शास्त्रों के महत्व का ध्यान नहीं रखते हुए मनाते हैं। यानी हम जब भी कोई त्यौहार मनाते हैं या कोई भी पर्व हम मनाते हैं, उसका धार्मिक महत्व क्या है, उसका शास्त्रोक्त महत्व क्या है, इसको हम ध्यान नहीं रखते। सिर्फ ध्यान क्या रखते हैं, व्यापारिक महत्व ध्यान रखते हैं या मौज मस्ती के लिए मनाते हैं।
जैसे मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, जैसे धनतेरस आती है तो धनतेरस को सबसे पहले ये नहीं आता कि हमें इस दिन इस दिन कौन से देवता की पूजा करनी है। हमारे ध्यान में ये आता है कि इस दिन हमें कौन सी चीज़ खरीदनी है, यार हमको गाड़ी खरीदनी है कि हमें सोना खरीदना है, इसका ही ध्यान आता है आपको। कभी आपने ये सोचा? बहुत कम, मैं नहीं कह रहा हूँ सभी लोग ऐसे हैं, लेकिन बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जिनको ये पता है धनतेरस को किस देवता की पूजा करनी है, कैसे करते हैं, ये ध्यान है कि हमें क्या खरीदना है। तो ऐसा हमने इसी तरह से हमने हमारे जो त्यौहार है, हमारे जो पर्व है, उनको इसी तरह से हम मना रहे हैं, केवल मौज मस्ती के लिए या व्यापारिक दृष्टिकोण से। और इसी वजह से हमारे समाज में विकृतियां फैल रही है, हमारे समाज खराब होता जा रहा है। और हमारे समाज खराब होने के कारण ही लोग आज सनातन धर्म के प्रति उनका रुझान कम होता जा रहा है। आप देख रहे हैं दिन ब दिन हमारे सनातन धर्म जो है उस पर लोगों की जो आस्था है वो कम हो रही है। इसका यही वजह है कि हम हमारे त्योहारों को, हमारे पर्वों को धार्मिक महत्व को बिना समझे ही मना रहे हैं। तो मेरा आपसे आग्रह है कि आप जो भी पर्व मनाएं, जो भी त्यौहार मनाएं, उसके धार्मिक महत्व को समझ के मनाएं और साथ में अपने बच्चों को भी समझाएं, क्योंकि जैसा आपको वो देख रहे हैं वैसा वो भी कल को करेंगे। तो ना तो आप जानते हो उसके धार्मिक महत्व को और आप नहीं जानते हो, इसलिए आप अपने बच्चों को नहीं बता पाते और बच्चा भी वैसे ही करता है। और इसी तरह से हम धीरे-धीरे हमारे जो धार्मिक महत्व है या हमारे त्यौहार से पीछे हटते जा रहे हैं। तो चलिए अब ये जानते हैं कि इस दिन कौन से उपाय कर सकते हैं। तो जिन भी लोगों को लक्ष्मी प्राप्ति करना है या लक्ष्मी जी की उपासना करना है, वो इस दिन यानी अक्षय तृतीया के दिन संकल्प लें और नेक्स्ट शुक्रवार से यानी 7 तारीख की हम बात कर रहे हैं, यानी मंगलवार की बात कर रहे हैं, और मंगलवार के बाद जो शुक्रवार आएगा उस दिन से आप उपासना शुरू करें। और उपासना में आपको करना क्या है कि खीर, 5 फल, 5 सुपारी, शहद, वस्त्र और भोजन किसी बुजुर्ग महिला या फिर बच्चों को दान करना है। और यही काम आप हर महीने की हर महीने की जो शुक्ल पक्ष की तृतीया आएगी उस दिन आपको ये करना है, यानी हर महीने एक बार आपको ये काम करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो बहुत जल्दी आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा होगी और आप धन दान से परिपूर्ण होंगे। दूसरा उपाय, अगर आपके घर में यानी आपके परिवार में रिश्ते नहीं निभ पा रहे हैं, आपस में लोगों का मनमुटाव हो रहा है, तो इस दिन से यानी अक्षय तृतीया के दिन से आप ओम नारायण नमो नमः का जप शुरू कर सकते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो बहुत जल्दी आपके रिश्तों में मधुरता आएगी। तीसरा उपाय, अगर आपको लक्ष्मी की बहुत कमी है यानी कि बहुत तंगी चल रही है इस समय, आप सभी तरह से घिरे हुए हैं, आपको आपके ऊपर कर्ज बढ़ गया है, तो इस दिन से, इस दिन यानी अक्षय तृतीया के दिन से आप लक्ष्मी जी के किसी भी एक चीज़ की उपासना शुरू कर दीजिए। जैसे या तो आप लक्ष्मी जी की चालीसा शुरू कर दीजिए, वो भी बहुत है। आप चाहे तो श्री सूक्त का पाठ भी कर सकते हैं, यानी लक्ष्मी जी से संबंधित आप किसी भी उपासना को शुरू कर सकते हैं और आप धन की किसी भी प्रकार की जो प्रॉब्लम है उससे मुक्ति पा सकते हैं। लेकिन स्टार्ट करना है आपको अक्षय तृतीया के दिन से। तो ये तो थे कुछ उपाय जिनके थ्रू आप अपनी लाइफ में धन धान्य प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए हम बात कर लेते हैं अब मुहूर्त की। तो जैसा कि मैंने पहले ही वीडियो में बताया था कि सबसे जो उत्तम मुहूर्त होता है वो अभिजीत मुहूर्त होता है। तो आप अभिजीत मुहूर्त में ही कोई चीज़ खरीदिए, अभिजीत मुहूर्त में ही आप दान कीजिए, अभिजीत मुहूर्त में ही आप पूजा अर्चना कीजिए। अगर आपको कुछ संकल्प लेना है, अगर किसी तरह का आपको शुभ काम करना है, तो भी आप अभिजीत मुहूर्त में ही शुरू कीजिए। अगर अभिजीत मुहूर्त में अक्षय तृतीया को अगर आप ये कोई भी काम करते हैं तो वो अक्षय रहेगा, उसकी कभी क्षति नहीं होगी और वो दिन ब दिन आप बढ़ते ही चले जाएंगे। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।